राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान, यूजीसी नेट, स्टेट सेट और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजनीति विज्ञान के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करेंगे जो पूर्व की परीक्षा में पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है, किस वाद में यह निर्णय दिया गया कि उद्देशिका संविधान का भाग नहीं है? यानी कि वह कौन सा वाद था जिसमें यह कहा गया प्रियम्बल यानी कि उद्देशिका संविधान का भाग नहीं है। यह प्रश्न यूजीसी नेट की जून 2019 की परीक्षा में पूछा गया था। इसके विकल्प हैं केशवानंद भारतीवाद, मेनका गांधीवाद, विशाखावाद, बेरुबाड़ी वाद। इस प्रश्न का सही उत्तर है 1960 का बेरुबाड़ी वाद। विकल्प घ इसका सही उत्तर है। इसमें कहा गया था कि जो उद्देशिका है वह संविधान का भाग नहीं है। इसकी व्याख्या आप देख सकते हैं। 1960 में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि उद्देशिका संविधान का भाग नहीं है। दूसरा प्रश्न है, किसने कहा कि निर्धन निर्धन है इसलिए नहीं कि उनके पास कुछ नहीं, बल्कि इसलिए कि वे क्या नहीं कर सकते हैं। इसके विकल्प हैं हंस सिंगर, अमर्त्य सेन, महबूब उल हक, हर्ष मंदिर। इसका सही उत्तर है अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन ने कहा कि निर्धन निर्धन है इसलिए नहीं कि उनके पास कुछ नहीं है, बल्कि इसलिए कि वे क्या नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर विकल्प ख इसका सही उत्तर है अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन महान अर्थशास्त्री रहे हैं और उन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी मिला था। तीसरा प्रश्न है, किसने कहा जब कूटनीति का अंत होता है तो युद्ध आरंभ होता है? इसके विकल्प हैं अडोल्फ हिटलर, नेपोलियन बोनापार्ट। तीसरा विकल्प है हंस मार्गेंथाउ, चौथा विकल्प है माओ त्से तुंग। इसका सही उत्तर है एडोल्फ हिटलर। हिटलर ने कहा था जब कूटनीति यानी कि डिप्लोमेसी का अंत होता है तो युद्ध आरंभ होता है। विकल्प क एडोल्फ हिटलर इसका सही उत्तर है। चौथा प्रश्न है, निम्न में से किस आयोग ऑब्लिक समिति ने प्रत्येक जिले में नगरीय एवं ग्रामीण प्रतिनिधित्व के लिए जिला परिषद के सृजन की अनुशंसा की? यानी कि वह कौन सी समिति थी जिसने कहा था कि प्रत्येक जिले में नगरीय एवं ग्रामीण प्रतिनिधित्व के लिए जिला परिषद होना चाहिए। इसके विकल्प हैं बलवंत राय मेहता समिति, एल एम सिंघवी समिति, अशोक मेहता समिति और चौथा विकल्प है द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग। इस प्रश्न का सही उत्तर है द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग। इसने कहा था कि हर जिले में जो है जिला परिषद होना चाहिए जिसमें नगरीय और ग्रामीण प्रतिनिधित्व समाहित हो।
पांचवा प्रश्न है, भारत की लोकतांत्रिक राजनीति में निम्न राजनीतिक दलों के प्रवेश के आरोही क्रम को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ पर भारतीय राजनीति के कुछ राजनीतिक पार्टियों के नाम है, उन्हें हमें उनके वर्ष के अनुसार आरोही क्रम में लिखना है कि कब किसका गठन हुआ। पहला है महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना, जिसे हम एमएनएम बोलते हैं। दूसरा है तेलंगाना राष्ट्र समिति टीआरएस। तीसरा है अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस। चौथा है राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी। जब हम महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की बात करते हैं तो इसका गठन 2006 में हुआ था। वहीं तेलंगाना राष्ट्र समिति 2001 में बनी थी। अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनी थी और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी जिसे हम बोलते हैं उन्नीस सौ निन्यानवे में बनी थी। तो इस तरह से हम देखें तो सबसे पहले यहाँ पर जो निर्माण हुआ वो अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस का हुआ था, तो यानी कि तीन सबसे पहले आएगा। उसके बाद राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी उन्नीस सौ निन्यानवे, उसके बाद आपका तेलंगाना राष्ट्र समिति जिसे हम टीआरएस और बीआरएस भी बोलते हैं, एक भारत राष्ट्र समिति, और अंत में महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना एमएनएम तो 2006 में। तो यानी कि यहाँ पर दो पहले आएगा, तीन चार दो एक इसका सही कोट है, तीन चार दो एक। छठा प्रश्न है, सूचना के अधिकार द्वारा राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था में निम्न में से किन विशिष्टताओं का प्रारंभ किया गया? यानी कि जो सूचना का अधिकार आया, राइट टू इंफॉर्मेशन आया वर्ष 2005 में, उसके द्वारा कौन-कौन सी व्यवस्थाएं लागू हुई या हमें किस प्रकार का लाभ देखने को मिला। यहाँ पर चार जो है विशेषता दी है। पहला है सावधानी, दूसरा है देखरेख, तीसरा है सतर्कता, चौथा है लाल फीताशाही। जब आप बात करते हैं राइट टू इंफॉर्मेशन का, 12 अक्टूबर 2005 में पूरे भारत में जो है सूचना का अधिकार अधिनियम को लागू किया गया था। तो इससे इससे सावधानी, देखरेख और सतर्कता, ये तीनों विशेषताएं इसमें शामिल हैं। इसमें नौकरशाही, लाल फीताशाही आप जानते हैं, नौकरशाही की आलोचना में आलोचना करते हुए उसे रेड टेपिज्म यानी कि लाल फीताशाही कहा गया था। तो लाल फीताशाही जो है वह सूचना के अधिकार द्वारा राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था की विशेषता नहीं है। तो यानी कि यहाँ पर एक दो तीन सावधानी, देखरेख और सतर्कता, ये सूचना के अधिकार की विशेषताएं हैं। सातवां प्रश्न है, सही मिलान कीजिए। यहाँ पर सूची एक में व्यवस्था है और सूची दो में उनसे संबंधित अनुच्छेद हैं, यानी कि भारतीय संविधान में इन्हें कहाँ पर रखा गया हमें बताना है। पहला है चुनाव, सूची एक में चुनावी व्यवस्था, दूसरा है संघ राज्यों के अंतर्गत सेवाएं, तीसरा है पंचायतें, चौथा है संघ स्तर पर न्यायिक व्यवस्था। जब हम चुनावी व्यवस्था की बात करते हैं तो सीधा हमारा ध्यान इलेक्शन कमीशन की ओर जाता है। आप जानते हैं भारतीय संविधान का अनुच्छेद 324 जो है वह इलेक्शन कमीशन से संबंधित है तो ए का मिलान तीन से करना है। जब हम संघ और राज्यों के अंतर्गत सेवाओं की बात करते हैं तो आप जानते हैं अनुच्छेद 315 जो है यूपीएससी का के गठन से संबंधित है तो 308 से 323 ये संघ और राज्यों के अंतर्गत सेवाएं इसमें आती हैं। वहीं जब हम पंचायतों की बात करते हैं, आर्टिकल 243 यानी कि 243 के तहत ग्राम पंचायतों का गठन किया गया तो 243 से 243 ओ तक पंचायतें हैं। और संघ स्तर पर न्यायिक व्यवस्थाएं अनुच्छेद 124 सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित है तो 124 से 147 जो है वह सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित है। तो यहाँ पर तीन चार एक दो इस तरह से इसका जो कूट होगा तीन चार एक दो होगा। इसको आप मिलान कीजिएगा, इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा किस अनुच्छेद के तहत कौन सी व्यवस्था हमारे संविधान में है। आठवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा हंस जे मार्गेंथाउ द्वारा लिखित पुस्तक का पूर्ण शीर्षक है? आप जानते हैं हंस मार्गेंथाउ ने एक प्रसिद्ध पुस्तक लिखी थी पॉलिटिक्स एमंग नेशन। अब यहाँ पर चारों विकल्प लगभग लगभग एक जैसे हैं, हमें बताना है कि कौन जो है हंस जे मार्गेंथाउ की पॉलिटिक्स एमंग नेशंस का पूरा नाम है। पहला है खाली पॉलिटिक्स अमंग नेशन, दूसरा है पॉलिटिक्स विद इन नेशंस, तीसरा है politics among nation the struggle for power and peace, और चौथी किताब है politics among nations the struggle for peace and war, peace and power. तो जब हम बात करते हैं 1948 में लिखी गई पुस्तक पॉलिटिक्स अमंग नेशन की, तो इसका जो पूरा नाम है वह है politics among nation the struggle for power and peace, तो शक्ति और शांति। तो यहाँ पर विकल्प ग जो है the struggle for power and peace जो है इसका पूरा नाम है। 1948 में पुस्तक प्रकाशित हुई थी हंस जे मार्गेंथाउ की। नौवां प्रश्न है, किस अंतर्राष्ट्रीय समझौते ने राज्यों को पहली बार ग्रीन हाउस उत्सर्जन की कटौती पर वैधिक रूप से बाध्य लक्ष्य दिए? यानी कि कब ये कहा गया कि जो ग्रीन हाउस गैसेज हैं, आप जानते हैं ग्रीन हाउस गैसेज के कारण जो है पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, यानी कि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, तो पहली बार कौन सा वह सम्मेलन था या कौन सा वह संधि था, कौन सी वह समझौते था जिसके तहत ये कहा गया कि हमको ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन पर रोकथाम लगानी चाहिए। इसके विकल्प हैं कोपेनहेगन 2009, क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तानबे, तीसरा डरबन कॉन्फ्रेंस 2011, चौथा रियो डी जेनेरियो उन्नीस सौ बयानबे। इसका सही उत्तर है क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ सत्तानबे। आप जानते हैं भारत ने वर्ष 2002 में क्योटो प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए थे और क्योटो प्रोटोकॉल जो है पूरी तरह से जो है वह फरवरी 2005 से लागू है। तो क्योटो प्रोटोकॉल जो है वह ग्रीन हाउस गैसेज के उत्सर्जन को कम करने से संबंधित एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। जापान का जो शहर है क्योटो, वहां पर यह समझौता हुआ था।
दसवां प्रश्न है, श्रमिकों, कृषकों एवं समाज के सीमांत वर्गों का प्राधान्य यानी कि हेजेमनी नव लोकतंत्र के रूप में निम्न में से किससे संबंधित हैं? इसके विकल्प हैं उपाश्रित स्कूल, मार्क्सवादी स्कूल, उत्तर बिहारवादी स्कूल, उत्तर आधुनिक स्कूल। इसका सही उत्तर है उपाश्रित स्कूल। तो जो श्रमिक हैं, कृषक हैं और समाज के सीमांत वर्गों का जो प्राधान्य हेजेमोनी करते हैं, उससे नव लोकतंत्र की स्थापना होती है। यह कहना मानना है उपाश्रित स्कूल के जो विचारक हैं उनका मानना है। विकल्प को इसका सही उत्तर है। ग्यारहवां प्रश्न है, इनमें से किसने यह पूर्वानुमान लगाया कि बीसवीं शताब्दी में औद्योगिकरण यानी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन की मांगों के अनुरूप नव सामाजिक व्यवस्थाओं की सुयोग्यतावश नौकरशाही अनुपयुक्त हो जाएगी? यानी कि कहने का मतलब यह है कि बीसवीं शताब्दी में औद्योगिकरण की मांग इस तरह से हो जाएगी कि जो नई सामाजिक व्यवस्था होगी वहां पर नौकरशाही अनुपयुक्त हो जाएगा, यानी कि ब्यूरोक्रेसी की कोई आवश्यकता नहीं होगी। इसके विकल्प हैं Warren Bennis, Max Weber, Peter Blau, Martin Albrow. इसका सही उत्तर है वारेन बेनिस। यह पूर्वानुमान जो है किसका है? वारेन बेनिस का है। विकल्प को इसका सही उत्तर है। बारहवां प्रश्न है, 2017 में संयुक्त राष्ट्र के निम्न में से किस कार्यकारी मंडल पर भारत को पुनर्निर्वाचित किया गया? इसके विकल्प हैं यूनेस्को, यूएनडीपी, यूनिसेफ, यूएनएआई, आईडी। इस प्रश्न का सही उत्तर है यूनेस्को। वर्ष 2017 में संयुक्त राष्ट्र के जो कार्यकारी मंडल है वहां पर भारत को पुनर्निर्वाचित किया गया था यूनेस्को में। विकल्प को इसका सही उत्तर है। तेरहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा आयोग संवैधानिक निकाय है? यहाँ पर चार आयोग हैं, हमें बताना है कि किसको कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दिया गया है, यानी कि संविधान के अनुच्छेदों के द्वारा किसकी व्यवस्था की गई है। पहला है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, दूसरा है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, तीसरा है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, चौथा है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। जब आप भारतीय संविधान को देखोगे, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 338 के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और अनुच्छेद 338 क के तहत अनुसूचित जनजाति आयोग की व्यवस्था की गई है। तो यहाँ पर विकल्प एक और चार इसका सही उत्तर होगा। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। चौदहवां प्रश्न है, नीति आयोग है। आप जानते हैं योजना आयोग को जो है हटाकर उसकी जगह पर एक नया आयोग नीति आयोग बनाया है। तो ये कैसा आयोग है? इसके विकल्प हैं, एक स्टाफ अभिकरण है, दूसरा है एक सूत्र अभिकरण है, तीसरा है एक सहायक अभिकरण है, चौथा है ना तो स्टाफ और ना ही सूत्र अभिकरण है। जब हम नीति आयोग की बात करते हैं तो नीति आयोग एक स्टाफ एजेंसी के तहत आता है। विकल्प को इसका सही उत्तर है। आप लाइन एंड स्टाफ एजेंसी को जानते हैं। लाइन एजेंसी वह होती है जो मुख्य रूप भूमिका में होती है और स्टाफ एजेंसी वह होती है जो लाइन एजेंसी की मदद करने के लिए आती है। तो यहाँ पर विकल्प को स्टाफ एजेंसी का कार्य करती है हमारी नीति आयोग।
पंद्रहवां प्रश्न है, निम्नलिखित विकास कार्यक्रमों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी कि कौन सी योजना सबसे पहले आई और कौन सी योजना बाद में आई, हमें व्यवस्थित करना है। पहला है प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, दूसरा इंदिरा आवास योजना, तीसरा दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, चौथा अटल पेंशन योजना। जब हम बात करते हैं प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, ये वर्ष 2000 में चलाई गई थी। जब हम बात करते हैं इंदिरा आवास योजना उन्नीस में चलाई गई थी। जब हम बात करते हैं दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना मई 2015 में ये चलाया गया था 2015 में, और अटल पेंशन योजना जो है वह जुलाई 2015 में चलाया गया था। तो इस तरह से हम देखें सबसे पहले जो योजना यहाँ पर आ रही है वह आ रही है इंदिरा आवास योजना उन्नीस तो सबसे पहले इंदिरा आवास योजना उन्नीस उसके बाद प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना 2000 में, उसके बाद अटल पेंशन माफ कीजिए दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना मई 2015 में, और उसके बाद अंत में अटल पेंशन योजना आपका चौथे नंबर पर जो है जुलाई 2015 में चली थी। तो ये दो एक तीन चार इसका सही कोट होगा, दो एक तीन चार, दो एक तीन चार इसका सही कोट होगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश के साथ भारत ने व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता हस्ताक्षरित किया है? यानी कि भारत ने किस देश के साथ व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता किया है? यहाँ पर चार विकल्प दिए हैं, रूस, जापान, इजराइल, अमेरिका। इसका सही उत्तर है जापान। भारत ने वर्ष 2011 में जो है जापान के साथ जो है अपना व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता किया है। इससे पहले भारत ने सिंगापुर के साथ और कोरिया के साथ भी अपना व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता किया हुआ है। तो इस तरह से तीन देश जापान, सिंगापुर और कोरिया, जिनके साथ भारत ने व्यापक आर्थिक साझेदारी समझौता किया है। विकल्प क इसका सही उत्तर है। सत्रहवां प्रश्न है, एकमात्र जनजाति नेता जिन्हें भारतीय संसद के संग्रहालय में चित्रण द्वारा सम्मानित किया गया है। इसके विकल्प हैं बिशोई, बिरसा मुंडा, कान्हो, भागीजी नायक। इसका सही उत्तर है बिरसा मुंडा। तो जो जनजाति नेता हैं बिरसा मुंडा, उनको भारतीय संसद के जो संग्रहालय है उसमें उनका चित्र के द्वारा उनको सम्मानित किया गया है, उनका चित्रण वहां पर किया गया है बिरसा मुंडा का। विकल्प क इसका सही उत्तर है।
अठारहवां प्रश्न है, निम्न में से किस भारतीय परंपरा को हाल ही में मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत घोषित किया गया है? इसके विकल्प हैं कुंभ, दूसरा है योग, तीसरा है नवराज, चौथा है बिहू। इसका सही उत्तर है कुंभ को। कुंभ को भारत की जो है मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत घोषित किया है। भारतीय परंपरा में जो कुंभ का मेला लगता है, आप जानते हैं, उसे मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत घोषित किया है। विकल्प क इसका सही उत्तर है। उन्नीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से वैज्ञानिक प्रबंधन की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? यानी कि जो साइंटिफिक मैनेजमेंट होता है उसमें कौन-कौन सी चीजें समाहित होती हैं। इसके चार हमको विशेषताएं दी हैं, हमें उनमें से चयन करना है। पहला है एकल प्रशासनिक विज्ञान, जिसके सिद्धांत न केवल व्यापार बल्कि सरकार, धर्म और अन्य संगठनों पर भी लागू होते हैं। दूसरा है कार्यात्मक फॉर्मेंशिप, तीसरा है योजना एवं क्रियान्वयन का पृथक्करण, चौथा है विभेदात्मक खंड सह कार्य योजना। जब आप बात करते हैं साइंटिफिक मैनेजमेंट की, आप जानते हैं एफ डब्ल्यू टेलर ने लोक प्रशासन में साइंटिफिक मैनेजमेंट को लागू किया था। अब यहाँ पर पहला विकल्प को आप पढ़ेंगे तो देखो, एकल पहला जो विशेषता है एकल प्रशासनिक विज्ञान, जिसके सिद्धांत न केवल व्यापार बल्कि सरकार, धर्म। अब धर्म जैसी चीजों में आप वैज्ञानिक प्रबंधन को लागू कर रहे हैं और सभी सरकारों के अन्य संगठनों पर यह लागू होता है, ऐसा संभव नहीं है। तो यहाँ पर पहली विशेषता बिल्कुल भी जो है वैज्ञानिक प्रबंधन की नहीं है। हाँ, दूसरा फंक्शनल फॉर्मेंशिप, कार्यात्मक फॉर्मेंशिप, योजना एवं क्रियान्वयन का पृथक्करण और विभेदात्मक खंड सह कार्य योजना, ये तीनों जो है वह वैज्ञानिक प्रबंधन की मुख्य विशेषता है। तो दो, तीन और चार जो है वैज्ञानिक प्रबंधन की मुख्य विशेषताएं हैं। बीसवां प्रश्न है, संस्थावाद तथा नव संस्थावाद के मध्य मौलिक अंतर को मुख्यतः किस सिद्धांत पर आधारित किया जा सकता है? इसके विकल्प हैं निगमनात्मक, आगमनात्मक, प्रयोगात्मक, अन्वेषणात्मक। तो संस्थावाद और नव संस्थावाद के मध्य जो मौलिक अंतर किया जाता है वह किया जाता है प्रयोगों के द्वारा, यानी कि प्रयोगात्मक विधियों के द्वारा, प्रयोगात्मक सिद्धांत के द्वारा। विकल्प ग इसका सही उत्तर है। इक्कीसवां प्रश्न है, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन का अर्थ है। आप जानते हैं क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन का सिद्धांत जो है, एक पुस्तक लिखी है एसपी हंटिंगटन के द्वारा, तो उसका अर्थ क्या है? इसके विकल्प हैं धार्मिक संघर्ष पाठन की मुख्य धारा होगी, दूसरा है पश्चिम की सांस्कृतिक व राजनीतिक वंशागत को की अस्वीकृत होगी, तीसरा है नैतिक मूल्यों पर घोर असहमत, चौथा है संघर्ष मुख्य रूप से वैचारिक व आर्थिक न होकर सांस्कृतिक चरित्र का होगा। तो एसपी हंटिंगटन ने अपनी पुस्तक the clash of civilisation में यही बात की है कि जो संघर्ष होगा वह वैचारिक और आर्थिक न होकर सांस्कृतिक चरित्र का होगा। विकल्प घ इसका सही उत्तर है, यही क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन है।
इस प्रश्न की व्याख्या आप देख सकते हैं। एसपी हंटिंगटन ने अपनी पुस्तक the clash of civilisation, जो कि जिसका पूरा नाम है the clash of civilization and the remaking of world order, ये पुस्तक जो है उन्नीस सौ छियानवे में प्रकाशित हुई थी। कभी कभी इसका वर्ष पूछा जाता है या इसको ऑर्डर में व्यवस्थित करने के लिए आएगा तो आपको याद रखना ये पुस्तक उन्नीस सौ छियानवे में प्रकाशित हुई थी। बाईसवां प्रश्न है, निम्न में से किसने लोक प्रशासन एवं निजी प्रशासन के मध्य अंतर किया है? यहाँ पर चार विचारकों के नाम है Paul Appleby, L D White, Herbert Simon, Sir Josiah Stamp. हमें बताना है कि कौन से विचारक हैं जिन्होंने लोक प्रशासन और निजी प्रशासन में अंतर किया है। तो लोक प्रशासन और निजी प्रशासन में अंतर करने वाले जो विचारक हैं उनमें आपका पॉल एपलबी, हर्बर्ट साइमन और सर जोसिया स्टैम्प। यहाँ पर जो एक, तीन और चार हैं, एक, तीन और चार, पॉल एपलबी, हर्बर्ट साइमन और सर जोसिया स्टैम्प, इन तीनों ने लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के मध्य अंतर किया है। तेईसवां प्रश्न है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय किसके द्वारा संघ और राज्यों के मध्य विवादों को अधिनिर्णित करता है? आप जानते हैं सर्वोच्च न्यायालय के पास अधिकारिता होती है जिसमें अपीली अधिकारिता, प्रारंभिक अधिकारिता, सलाहकारी अधिकारिता और लेख अधिकारिता होती है। हमें बताना है कि संघ और राज्यों के मध्य यदि कोई विवाद हो जाए तो उसका निर्णय सर्वोच्च न्यायालय कैसे देगा, ये उसकी किस अधिकारिता के तहत आता है। तो यह उसकी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन यानी कि प्रारंभिक अधिकारिता के क्षेत्र में आता है। विकल्प ख यहाँ पर सही उत्तर है कि प्रारंभिक अधिकारिता के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय संघ और राज्यों के मध्य विवादों को अधिनिर्णित करता है। चौबीसवां प्रश्न है, क्रांति की ज्वर से तुलना किसने की है? यानी कि किसने जो है क्रांति को ज्वर कहा है? इसके विकल्प हैं Theda Skocpol, Barrington Moore, Crane Brinton और चौथा है फ्रांसिस आर फ्रैंकल। तो क्रांति की ज्वर से तुलना करने वाले जो विचारक हैं वह है क्रेन ब्रिंटन। क्रेन ब्रिंटन ने अपनी एक पुस्तक लिखी है एनाटॉमी ऑफ रिवॉल्यूशन, तो उसमें उन्होंने क्रांति की ज्वर से तुलना की है। इसकी व्याख्या आप देख सकते हैं। अपनी पुस्तक एनाटॉमी ऑफ रिवॉल्यूशन में उन्होंने जो है क्रांति की ज्वर से तुलना की है। पच्चीसवां प्रश्न है कथन और कारण का। कथन है, राष्ट्र और राष्ट्रवाद को विविध प्रकार से परिभाषित एवं संकल्पित तो किया जा सकता है, किंतु इन्हें समान द्विसिद्धांतीकरण द्वारा समानीकृत नहीं किया जा सकता है। इसका कारण दिया है, राष्ट्र और राष्ट्रवाद पर विमर्श तो हो सकता है किंतु समान सिद्धांत नहीं। तो यहाँ पर जो कथन है वो बिल्कुल सही है, जिसमें ये कहा है कि राष्ट्र और राष्ट्रवाद को विविध प्रकार से परिभाषित और संकल्पित तो किया जा सकता है, किंतु इन्हें समान सिद्धांतीकरण और समानीकृत नहीं किया जा सकता है, क्योंकि राष्ट्र और राष्ट्रवाद पर विमर्श तो हो सकता है किंतु समान सिद्धांत नहीं हो सकते हैं। इसलिए कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन की सही व्याख्या कर रहा है।
छब्बीसवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सा योजना अवकाश यानी कि प्लान हॉलीडेज से असंगत है? आप जानते हैं कि प्लान हॉलीडेज 1966 से 69 का जो समय है वो प्लान हॉलीडेज या योजना अवकाश के नाम से जाना जाता है। तो हमें बताना है, अब उससे पहले भारत में पंचवर्षीय योजना चलती थी और लेकिन ये जो तीन साल का समय रहा उसे हम प्लान हॉलीडेज के नाम से जानते हैं। तो पहला विकल्प ये लघु अवधि आकस्मिक योजनाएं थी, बिल्कुल सही कथन है। दूसरा, इन योजनाओं की अवधि 1966 से 69 थी, बिल्कुल सही है। तीसरा, युद्ध, मुद्रास्फीति एवं सूखा इन योजनाओं के मुख्य कारण थे, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि 1965 का जो समय था जब लाल बहादुर शास्त्री देश के प्रधानमंत्री थे, उस समय कहीं ना कहीं भारत ने युद्ध को झेला। उससे उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर आक्रमण किया, उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान ने भारत पर आक्रमण किया। उस समय देश में महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, बेरोजगारी बढ़ गई थी, देश में सूखे की स्थिति पैदा हो गई थी, जो मौसम था उसने साथ नहीं दिया था। तो युद्ध, मुद्रास्फीति एवं सूखा इन योजनाओं के मुख्य कारण थे। चौथा यहाँ पर विकल्प, योजना अवकाश पहले तीन पंचवर्षीय योजनाओं की विफलता के कारण आरंभ हुआ, ये सही नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प घ जो है ये योजना अवकाश यानी कि जो प्लान हॉलीडेज है उससे संबंधित कथन नहीं है। सत्ताईसवां प्रश्न है, आंतरिक संप्रेषण हो सकता है। इसके विकल्प हैं केवल ऊर्ध्वगामी, दूसरा है केवल अधोगामी, तीसरा है केवल ऊर्ध्वगामी व अधोगामी, चौथा है ऊर्ध्वगामी, अधोगामी एवं आर पार। इसका सही उत्तर है ऊर्ध्वगामी, अधोगामी एवं आर पार। जो इंटर आंतरिक संप्रेषण होता है वह ऊर्ध्वगामी भी होता है, अधोगामी भी होता है और आर पार का भी होता है। विकल्प घ इसका सही उत्तर है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, संगठन में संघर्ष समाधान के लिए मैरी पार्कर फॉलेट ने निम्न में से कौन से मार्ग सुझाए हैं? यहाँ पर चार हमें तरीके बताए हैं, हमें उनमें से बताना है कि कौन सा तरीका MP Follett, Mary Parker Follett के द्वारा सुझाया गया है। आप जानते हैं एमपी फॉलेट की एक पुस्तक है क्रिएटिव एक्सपीरियंसेस, बहुत बेहतरीन पुस्तक उनकी मानी जाती है और उन्होंने नेतृत्व से संबंधित बातें बताई है और जब कभी संगठन में संघर्ष उत्पन्न हो जाते हैं उनके समाधान की कुछ विधियां भी बताई हैं। तो यहाँ पर जो चार विधियां उनसे हमको चयन करना है। पहला है आधिपत्य, दूसरा है समझौता, तीसरा है समर्पण, चौथा है एकीकरण। तो एमपी फॉलेट ने संघर्ष समाधान के लिए आधिपत्य, समझौता, आधिपत्य, समझौता और एकीकरण, इन तीनों विधियों के ऊपर बात की है। यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही कूट होगा एक, दो और चार होगा। तो यहाँ पर विकल्प ख जो है एक, दो, चार इसका सही कूट है। उनतीसवां प्रश्न है, शब्द बंद क, ख, ग, घ निम्न में से मुख्यतः किससे संबंधित है? इसके विकल्प हैं राज्यों का निर्माण, राज्यों का पुनर्गठन, राज्यों का विकेंद्रीकरण, राज्यों का संस्थाकरण। तो जो क, ख, ग, घ है आप जानते हैं कि स्वतंत्रता के बाद भारतीय राज्यों को चार प्रकार से क, ख, ग, घ में विभाजित किया गया था। तो ये राज्यों के निर्माण से संबंधित कथन है। यहाँ पर विकल्प क इसका सही उत्तर है।
तीसवां और अंतिम प्रश्न है इस पेपर का। सूची एक में हमें इसमें सही मिलान करना है। सूची एक में विचारक या लेखकों के नाम है। सूची दो में उनके द्वारा लिखी गई पुस्तकें हैं। सूची एक में Granville Austin, Morris Jones, M V Paley, Ivor Jennings का नाम है। तो आप से मैं बार बार एक ही बात कहता हूं कि पहले ये देखिए कि कौन सी पुस्तक को आप थोड़ा सा जानते हैं, उसके बारे में आपने कभी सुना हो। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे द ये कॉर्नरस्टोन ऑफ ए नेशन, यानी कि the Indian constitution cornerstone of a nation, ये कई बार ये पुस्तक आ गई है कि ये ग्रेनविल ऑस्टिन की पुस्तक है। जब बात मॉरिस जोन्स की आती है, government and politics of India, यानी कि बी का मिलान एक से करना है। एम वी पाइली ने जो पुस्तक लिखी है वह लिखी है कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट इन इंडिया। वहीं आइवर जेनिंग्स की पुस्तक है सम कैरेक्टरिस्टिक्स, यहां से पकड़ना है आपको। आइवर जेनिंग्स ने जो पुस्तक लिखी है some characteristics of Indian constitution, तो बी डी का मिलान दो से करना है। तो इस तरह से आप देखेंगे इस प्रश्न का जो सही कूट होगा तीन एक चार दो होगा, तीन एक चार दो इसका सही कूट है। आज के इस प्रश्न पत्र में हमने तीस प्रश्नों का अध्ययन किया है। ये सभी प्रश्न यूजीसी नेट की जून 2019 की परीक्षा में पूछे गए हैं। हमारा लक्ष्य है कि हम आपके सामने नेट, सेट, TGT, PGT और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रश्न पत्र आपके सामने हल करें ताकि आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं में आपको सफलता मिल सके और इन प्रश्नों से आप पहले से परिचित हो सकें और ये प्रश्न बार-बार रिपीट होते हैं और प्रतियोगी परीक्षाओं में आपको सफल होने के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। इसलिए आप इन प्रश्नों को गंभीरता से देखिएगा। ये प्रश्न महत्वपूर्ण भी हैं और आपके ज्ञानवर्धन के लिए इनका अध्ययन करना भी आवश्यक है। आज के इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।